नमस्कार my dear students, मैं S K Mathur G2S Academy में आप सभी का स्वागत करता हूँ। काफ़ी बच्चों का कहना था कि सर आप जो क्वेश्चंस हैं क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा दीजिए कई सब्जेक्ट्स के। तो मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ सर्वेइंग से। कुछ IMPORTANT QUESTIONS आपके लिए लेंगे एक्सप्लेनेशन के साथ, जो कि आपके सभी एग्ज़ाम्स में आ, आने की संभावनाएँ रहेंगी, उसी से मिलते जुलते क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। तो मैं आपको क्वेश्चंस एलेबरेट करूँगा, आपको बोलूँगा, उसका मेन मेन पॉइंट आपको इसमें लिख भी दूँगा ऑप्शन के साथ और आपको समझाता हूँ। तो मैं आ, कोशिश करूँगा जितने क्वेश्चंस हो जाएँगे टाइम के अकॉर्डिंग, तो मैं देख लूँगा उस हिसाब से। तो मैं स्टार्ट करूँ। आप लोगों को ये पैटर्न अगर अच्छा लगे तो अगर ऐसे समझ में आए चीज़ें तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मैं अभी आपको देखिए क्वेश्चंस कुछ बता रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर वन देख रहे हैं कि SURVEYING में जो पहला हम फंडामेंटल ऑफ SURVEYING चैप्टर देख रहे हैं, fundamental of SURVEYING, fundamental of SURVEYING sir आपका अगर पढ़ना है तो आपके हमारे चैनल पर जाएँगे तो बेसिक्स से आपको पढ़ाया भी गया है SURVEYING, तो आप वहाँ जाके देख सकते हैं। लेक्चर्स बहुत इजी लैंग्वेज में आपको समझाया गया है। अब हम क्वेश्चन ज़्यादा आता है, क्वेश्चन बहुत आता है। The curvature of earth surface is taken into account if the extent of survey is more than. पहला क्वेश्चन कि अर्थ सरफेस का कर्वेचर कब हम कंसीडर करते हैं, अर्थ सरफेस का कर्वेचर हम कब कंसीडर करते हैं, कितना डिस्टेंस होगा आ, तो हम अर्थ सरफेस के कर्वेचर को कंसीडर करेंगे। तो आपको ऑप्शन चार दिए हैं, hundred kilometre square, hundred kilometre square, option B दिया हुआ है one sixty kilometre square, option C दिया हुआ है आपको फाइव हंड्रेड किलोमीटर स्क्वायर और ऑप्शन डी दिया हुआ है आपको two sixty kilometre square, two sixty kilometre square. Question है आपका the curvature of earth surface is taken into account कब लिया जाता है, if the extent of survey is more than, अगर सर्वे आपका किससे ज़्यादा होता है तो आप जानते हैं जो अर्थ सरफेस होता है वो आपका ऑबलेट स्पेरॉइड शेप है। जब भी हम सर्वे करते हैं हम इस सरफेस पे हैं, हम इस सरफेस पे हैं जहाँ पे सर्वे कर रहे हैं, तो आपको दिख रहा होगा ये कर्व है थोड़ा सा। तो ये डिस्टेंस, ये कर्वेचर हम कब कंसीडर करते हैं, जब आपका डिस्टेंस 240 किलोमीटर स्क्वायर से ज़्यादा हो जाता है। If this distance is more than 240 kilometre square तो हम आपको उसको जियोडेटिक सर्वे कंसीडर करते हैं। तो इसमें ऑप्शन सबसे क्लोज जो है ऑप्शन डी है। तो if area is more than 240 kilometre square, 240 kilometre square, then we consider the curvature of earth, नहीं तो हम उसको प्लेन सर्वेइंग बोलते हैं। और uh, अगर आपका uh, 240 किलोमीटर स्क्वायर से ज़्यादा है तो उसको हम जियोडेटिक सर्वेइंग कहते हैं। सेकेंड क्वेश्चन, यही क्वेश्चन सेकेंड है, the survey in which curvature of earth is taken into account is called. वो सर्वे जिसमें, जिसमें अर्थ के कर्वेचर को हम कंसीडर करते हैं, survey in which curvature of earth is considered, in which curvature of earth is considered, उसको हम लोग क्या कहते हैं, उसको हम जियोडेटिक सर्वेइंग कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, जियोडेटिक सर्वेइंग। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ए जियोडेटिक, Geodetic survey, geodetic survey. Option B दिया हुआ है आपको प्लेन सर्वे। प्लेन सर्वे क्या बताया अभी, जब हम डिस्टेंस 240 से कम होगा तो हम उसको प्लेन सर्वे कहते हैं। इसमें कर्वेचर को कंसीडर नहीं किया जाता है। सी जो है आपका हाइड्रोग्राफिकल सर्वे, ये वाटर से रिलेटेड सर्वे होता है। Hydrographical survey, hydro means water से रिलेटेड, हाइड्रोग्राफिकल सर्वे, इसको हम लोग बाथीमेट्रिक सर्वे भी कहते हैं। और ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, लेकिन कभी आपको लिख के आ जाए bathymetric survey, bathymetric survey, it is related with, it is related with what, it is related with, uh, the, um, it is related with the, uh, आपका, uh, वाटर से रिलेटेड सर्वे जो भी होगा अंडर the, uh, water body जो भी आपके सर्वे होगा। थर्ड है आपका topographical survey, uh, last option. Topographical survey क्या होता है, अर्थ सरफेस के ऊपर जो भी नेचुरल और मैनमेड, नेचुरल या फिर मैनमेड स्ट्रक्चर्स हैं उनकी स्टडी को हम टोपोग्राफिकल सर्वे कहते हैं। तो ये आपके सेकेंड क्वेश्चन हो गया। तो इसमें आपका जब आ, आपका अर्थ सरफेस कंसीडर कर रहे हैं कर्वेचर को तो उसको हम क्या कहते हैं, जियोडेटिक सर्वे कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, देखते हैं question number three. Question number three, question number three बहुत इंपॉर्टेंट है। Which of the following scale is smallest one. Scale आपसे पूछा है कौन सा छोटा है। ऑप्शन ए दिया है four is to one two three four five. Option B दिया हुआ है one centimetre equal to five hundred, five thousand metre. Option C दिया हुआ है आपको one centimetre equal to fifty metre. Option D दिया हुआ है आपको आर एफ दिया हुआ है one is to fifty thousand. तो देखिएगा इसमें हमें क्या बोला है, which scale is smaller, ये which scale आपका कौन सा स्केल जो है वो स्मॉलर है, वो स्मॉलर। इससे पहले आप समझ लीजिएगा कि इसका मतलब क्या होता है, हम इसको एक्सप्लेन कर देते हैं। स्केल होता क्या है, स्केल होता है आपका map distance upon ground distance. Scale होता है map distance upon ground distance, upon ground distance. Map में जो डिस्टेंस है और ग्राउंड में जो डिस्टेंस है उसका स्केल हर मैप के नीचे लिखा होता है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अगर मैं दोनों को सेम यूनिट में कन्वर्ट कर दूंगा, अगर मैप का वन सेंटीमीटर ग्राउंड में वन किलोमीटर के बराबर है तो इसको कैसे लिखेंगे, एक सेंटीमीटर, इस, इसको हम लिख सकते हैं one centimetre is to one kilometre. इसका मतलब क्या है, अपॉन के फॉर्म में जब दोनों को सेम यूनिट में ला देंगे तो उसी को हम आर एफ कहते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, आर एफ कहते हैं। तो जब तक आप आर एफ नहीं निकालोगे तब तक हम नहीं बता पाएंगे कि कौन सा स्केल छोटा है। एक बात याद रखना, आर एफ में जैसे मैं इसको कन्वर्ट करके दिखाता हूँ, one centimetre equal to upon one kilometre, तो आर एफ बनाएंगे अगर तो दोनों को सेम यूनिट में लाएंगे, ऊपर वन सेंटीमीटर, अब किलोमीटर में आपका वन किलोमीटर है तो एक किलोमीटर में थाउजेंड मीटर होते हैं, वन टू थ्री, ठीक है। एक किलोमीटर में आपके जितने मीटर होते हैं आ, वो हम कर लेंगे इंटू सेंटीमीटर में बनाना है टू जीरो और, ठीक है। ये आपका हो गया। इसके बाद आप आ, सेंटीमीटर ये भी हो गया, सेंटीमीटर सेंटीमीटर कट हो गया, तो ये आपका आर एफ क्या आ गया वन अपॉन ये। तो अब हम ऑप्शन से देखते हैं, ऑप्शन से देखते हैं आर एफ हम समझ गए क्या होता है। आर एफ होता है आ, स्केल के बेसिस पे जब सेम यूनिट में रख देंगे तो उसको हम आर एफ कहते हैं। तो ऑप्शन ए देखते हैं हम लोग। ऑप्शन ए आपको क्या दिया हुआ है, तो ये आर एफ क्या हो गया, आर एफ आपका हो गया फोर बटे फोर बटे वन टू थ्री फोर फाइव। तो ये आर एफ हमेशा वन अपॉन के फॉर्म में होता है, इसको कट करेंगे चार फाइव, तो ये आपका क्या हो गया four upon five, one two three four zero बचेंगे, one two three four zero आपके बचेंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका वन अपॉन हो गया, फोर कट हो गया, तो ये आपका one upon one upon one upon आपका हो गया फिफ्टी थाउजेंड। ऑप्शन भी दिया हुआ है one centimetre equal to five hundred metre, one centimetre equal to five hundred metre. तो ऑप्शन बी का आर एफ जो होगा आपको क्या दिया हुआ है one centimetre upon five thousand metre. तो हम जानते हैं एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, दोनों को सेम यूनिट में लाएंगे तो ऊपर one centimetre upon five thousand metre को सेंटीमीटर बनाएंगे, दो जीरो और आ जाएंगे। तो ये क्या हो गया आपका, ये आपका ऊपर वाला फिफ्टी थाउजेंड था, ये हो गया सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आपका एक बटे एक बटे फाइव के नीचे कितने zero, one two three four five, one two three four five. इसमें कितने थे, टू टू फोर जीरो था, इसमें फाइव जीरो है। <clears throat> देखो आर एफ में जिसका जब कंपेयर करेंगे तो जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होगा वो स्केल छोटा होगा, ठीक है। तो हमसे क्या पूछा था क्वेश्चन में, हमसे पूछा था which small scale is smaller, smaller वो होगा जिसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा होगा, वो स्केल स्मॉलर होगा। ऑप्शन सी, ऑप्शन सी आपको दिया हुआ है वन सेंटीमीटर अपॉन फिफ्टी मीटर, तो इसको भी हम कन्वर्ट कर लेंगे, एक सेंटीमीटर ऊपर रहने दो, फिफ्टी, एक मीटर में सौ, तो दो जीरो और बढ़ा दो, ये भी सेंटीमीटर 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 कट, तो ये आर एफ क्या हो गया एक बटे पाँच हज़ार, ठीक है, एक बटे पाँच हज़ार। ऑप्शन डी क्या है आपको आर एफ के फॉर्म में ही दिया है, तो ये आपके चार हम कंपेयर कर लेंगे। डी आपको आर एफ के फॉर्म में ही दिया है, किस क्या दिया हुआ है वन अपॉन फाइव के नीचे four zero, one two three four. देखिए आपको स्मॉलर पूछा है तो स्मॉलर जिसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा वो स्केल सबसे छोटा। तो इसमें आपका सबसे बड़ा डिनोमिनेटर किसका है देख लीजिए, ब्लू से कर देता हूँ। ये आपका फिफ्टी थाउजेंड है, ठीक है, ये आपका फाइव लाख है, जिसका डिनोमिनेटर सबसे बड़ा वो स्केल सबसे छोटा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। ऑप्शन बी जो होगा आपका ये आपका करेक्ट हो जाएगा। आरएफ में जब भी कंपेयर करेंगे तो जिसका डिनोमिनेटर बड़ा, ये याद रखिएगा उल्टा होता है, स्मॉलर स्केल पूछा है तो डिनोमिनेटर बड़ा उसका, आ, उसको हम बोलेंगे स्मॉलर स्केल, ठीक है। तो ये आप समझ लीजिए। इंजीनियरिंग स्केल क्या होता है, ये रिप्रेजेंट करता है, it is represented by statement, ठीक है। जो इंजीनियरिंग स्केल होता है इसको हमेशा स्टेटमेंट के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं। और ग्राफिकल क्या होता है, it is a line drawn on a map so that it is distance on the map correspond to the convenient unit length of the ground, ठीक है। उसमें जो मैप में जो डिस्टेंस होता है उसी के बेसिस पे स्केल लिखा होता है आपका, तो उसकी डिस्टेंस नाप के हम नाप सकते हैं। नेक्स्ट देखिएगा question number four, question number four, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, When the curvature of earth is taken into account the surveying is called. जब कर्वेचर ऑफ अर्थ को हम अकाउंट करते हैं तो उसको हम कौन सा सर्वे कहते हैं, आंसर हो गया जियोडेटिक सर्वे। जियोडेटिक सर्वे। अगर कर्वेचर नहीं कंसीडर करते हैं तो उसको क्या कहते हैं, प्लेन सर्वे। अगर हम वाटर का कर रहे हैं हाइड्रोग्राफिक सर्वे। अगर हम प्रिलिमिनरी सर्वे क्या होता है, प्रिलिमिनरी सर्वे एक ऑप्शन दिया हुआ है, ये सर्वे फील्ड वर्क करके डाटा इकट्ठा किया जाता है। पूरा सर्वे करने से पहले उसको हम प्रिलिमिनरी सर्वे कहते हैं, जो मेन मेन पॉइंट्स होते हैं उसको शो करने के लिए। तो ये आपका इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है कि कर्वेचर कंसीडर करते हैं और कितने डिस्टेंस तक होना चाहिए। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन जो है, the main principle of field survey is to work from. Main principle field survey का क्या होता है, मेन प्रिंसिपल, ये क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। Main principle of field survey, दो प्रिंसिपल होते हैं, एक तो होता है working from whole to part, यही ज़्यादातर ऑप्शन में होता है, अगर दोनों होंगे तो ए भी कर दोगे। एक ऑप्शन है higher level to lower level, नहीं, lower level to higher level नहीं, आ, ये part to whole, part to whole मतलब आ, छोटे से छोटे से स्टार्ट करेंगे फिर बड़े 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 ऐसे जाएंगे, ये पार्ट टू होल है, ठीक है। ये क्या है, पार्ट मतलब छोटे से बड़े में, पार्ट टू होल। और एक होता है होल टू पार्ट, बाहर आया किया फिर अंदर किया फिर अंदर किया, ये होता है आपका होल टू पार्ट। तो इसका जो प्रिंसिपल होता है वो होता है आपका होल टू Part. Whole to part क्यों करते हैं? ताकि जो एरर होगी वो एक्युमुलेट ना हो। इसमें क्या होगी, यहाँ छोटे में जो एरर हुई, येलो से दिखा देते हैं, जो एरर यहाँ हुई वही और ऐड होके इसमें हो गई, और ऐड होके इसमें हो गई, और ऐड होके इसमें, तो एरर एक्युमुलेट होती जाती है पार्ट टू होल में, इसलिए ये नहीं करते हैं। होल टू पार्ट करते हैं तो एरर एक्युमुलेट नहीं होती है। ठीक है, दो प्रिंसिपल होते हैं, work from whole to part, और एक और प्रिंसिपल होता है from two given point we can locate third point. दो दिए हुए बिंदुओं से हम तीसरे बिंदु को लोकेट कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Question number six, question number six, तो ये क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं इसलिए बता रहा हूँ। ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो आप लोग बताइएगा, हम और सब्जेक्ट्स के भी वीडियो आपको आगे कंटिन्यू करेंगे। क्वेश्चन है when one centimetre on map, when one centimetre, question है when one centimetre on map, map में आपका वन सेंटीमीटर है तो ये आरएफ से रिलेटेड होगा। Represent ten metre on the ground, क्या रिप्रेजेंट, वन सेंटीमीटर मैप में दस मीटर रिप्रेजेंट कर रहा है, कहाँ पे, ग्राउंड में, ग्राउंड में। आपसे पूछ क्या रहा है, the representative fraction of the scale is, representative fraction आपका आरएफ पूछ रहा है, तो हमने अभी बताया था स्केल इक्वल टू क्या होता है, map distance upon ground distance, map distance upon ground distance, map distance upon ground distance. तो आपको क्वेश्चन में ही दे दिया है कि मैप डिस्टेंस कितना है, क्वेश्चन में दिया है मैप डिस्टेंस कितना है आपका वन सेंटीमीटर और ग्राउंड डिस्टेंस कितना है आपका टेन मीटर। तो हमने अभी आपको बताया था आरएफ में कन्वर्ट करना हो तो दोनों को सेम यूनिट में ले आते हैं, दोनों को सेम यूनिट में ले आते हैं। हम जानते हैं एक मीटर बराबर कितने सेंटीमीटर, सौ सेंटीमीटर। तो यहाँ पे हम क्या कर देंगे, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर देंगे, तो ऊपर वन में ये रखना होता है, दोनों सेम यूनिट हो जाएंगी, जीरो और दो जीरो और दोनों सेंटीमीटर में हो गई, यूनिट सेम सेम कैंसिल, तो आरएफ आपका क्या हो गया, आरएफ हो गया आपका वन अपॉन थाउजेंड, ये आपका आंसर हो जाएगा। समझ गए आप लोग? ऐसे क्वेश्चंस भी आते हैं। तो इसका रिप्रेजेंटेटिव फ्रैक्शन क्या हो गया, वन अपॉन थाउजेंड। ये क्वेश्चन नंबर हो गया सिक्स। समझ में आ रहा होगा I hope. अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिएगा। Next question number seven, question number seven फिर से आपका आ, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हैं एस एस सी जे ई के, तो इसमें लेवल थोड़ा हाई रहता है और आप लोग अगर प्रैक्टिस कर लेंगे तो काफ़ी कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे और कई क्वेश्चंस इनसे बनते हैं। फिर से तो the main principle of field survey is to work from whole to part, ठीक है, होल टू पार्ट आपका हो गया, या from whole to part main principle है, या फिर from two given point, from two given point we can reach up to the third point. ये क्वेश्चन देखो रिपीट हो रहा है बार बार, तो ये क्वेश्चन आया हुआ है। Question number eight, question number eight, The fundamental principle of surveying is to work from whole to part. देखो ये बार बार आ रहा है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन नंबर, ये भी होल टू पार्ट वाला ही क्वेश्चन है, हम बता दे रहे हैं बार बार। होल टू पार्ट क्यों कहते हैं, क्योंकि एरर एक्युमुलेट नहीं होती है। और पार्ट टू होल क्यों नहीं जाते हैं, क्योंकि छोटे से बड़े जाएंगे तो बार बार एरर जो छोटे में होगी और बड़ी हो जाएगी और बड़ी हो जाएगी, ऐसे बहुत बड़ी हो जाएगी, इसलिए हम पार्ट टू होल नहीं जाते हैं, होल टू पार्ट जाते हैं। ये क्वेश्चन नंबर नाइन, ये देखिए प्रिंसिपल बहुत आता है क्वेश्चन, इसलिए बार बार ये मैं बता रहा हूँ आपको। कई बार क्वेश्चन आया, 2014 में भी आया है, 2014 में मॉर्निंग में आया है, इवनिंग में भी आया है। अब ये नाइन्थ क्वेश्चन देखिए समझने वाला है। Which of the following statement represent on a map A. देखो अब आपको ये क्वेश्चन मैं लिख रहा हूँ, इसको दे, आप सुन भी लीजिए। Which of the following statement, which of the following statement, which of the following statement in respect of a map, in respect of a map A, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ध्यान से समझ लीजिए जिसको ना समझ में आते हो ऐसे question. Having scale, map A का स्केल क्या है आपका one is to thousand and another map B, ये आपका मैप ए है, मैप ए की ये कंडीशन है, और मैप बी का जो स्केल है वो आपका है one is to five thousand, one is to five thousand. ठीक है, तो आपसे पूछा which of the following statement in respect to a map A and map B is true. In इन दो मैप के बेसिस पे कौन सी स्टेटमेंट सही होगी ये आपसे पूछ रहा है। तो ठीक है, हम इसको मैप ए का आरएफ और मैप बी का आरएफ हम लिख लेते हैं। मैप ए का आरएफ जो होगा, दोनों आरएफ के फॉर्म में ही दिया है आपको, आरएफ क्या हो गया वन अपॉन वन थाउजेंड, ठीक है, और मैप बी का आपको आरएफ दिया हुआ है, सेम उसी में दिया हुआ है वन अपॉन फाइव थाउजेंड। तो अभी हमने आपको बताया था जिसका डिनोमिनेटर बड़ा वो स्केल छोटा, जिसका डिनोमिनेटर बड़ा वो स्केल छोटा, तो दोनों में से डिनोमिनेटर किसका बड़ा है, मैप बी का, तो ये स्केल जो है स्मॉलर स्केल है, ये स्केल जो है स्मॉलर स्केल है, और ए स्केल जो है वो लार्जर स्केल है, वो लार्जर स्केल है। कैसे पता चला, वन अपॉन के फॉर्म में हम आरएफ बना लेंगे, कंपेयर करेंगे, जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होगा वो स्केल छोटा होगा। ठीक है, तो स्टेटमेंट ए बोल रहा है, तो इसमें हमने देख लिया कि मैप बी जो है स्मॉलर स्केल है, मैप ए लार्जर स्केल है। ऑप्शन ए बोल रहा है आपसे Map A is larger scale map compare to map B. Map A is larger scale, map A बड़ा स्केल है कंपेयर टू मैप बी। आपको सही लग रहा है क्या? बिल्कुल ये स्टेटमेंट सही है। अब देखते हैं क्या एक से ज़्यादा तो नहीं सही है। ऑप्शन ए क्या कह रहा है, map A is a large scale, map A हमने देख लिया, जिसका डिनोमिनेटर छोटा होगा वो बड़ा होगा, जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होगा वो स्केल छोटा होगा, उल्टा होता है। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है B, map B is large scale, map B तो स्मॉल है, तो ये कह रहा है map B is large scale than map A, ये गलत है। Statement number C, map B is more detailed map compare to map A, कह रहा है कि मैप बी जो होगा वो ज़्यादा डिटेल्ड मैप होगा कंपेयर करेंगे मैप ए से, तो ये स्टेटमेंट गलत है। कैसे गलत है? जो मैप ए जो है लार्जर स्केल का ज़्यादा डिटेल्ड मैप होता है, जो लार्जर स्केल होता है वो ज़्यादा डिटेल्ड होता है, क्योंकि इसमें हम जो कागज़ में बनाएंगे वो एक सेंटीमीटर को ग्राउंड के map distance upon ground distance होता है, दोनों को सेम यूनिट मान लेंगे तो ऊपर वाला जो मैप डिस्टेंस है, येलो से दिखा रहा हूँ आपको, ये मान लो दोनों सेम यूनिट है तो हम कैंसिल कर देते हैं, मतलब एक सेंटीमीटर ग्राउंड के इक्वल होंगे हज़ार सेंटीमीटर के, ठीक है। तो हमने कम डिस्टेंस लिया ना एक सेंटीमीटर, <coughs> यहाँ पाँच हज़ार, तो डिटेल्ड कौन सा होगा, मोर डिटेल्ड मैप ए जो होगा वो डिटेल्ड होगा। इसने उल्टा लिखा है map B is more detailed, तो map A is more detailed होगा। अगर ऐसा लिखा होता तो हम सही कर देते। उसने स्टेटमेंट में क्या लिखा है, map B is more detailed. समझ गए हो गए ये आ, कैसे हुआ, क्योंकि जब आ, सेम डिस्टेंस को हम कम बताएंगे तो वो आपका क्या होगा, डिटेल्ड मैप होगा। ऑप्शन डी दिया नन ऑफ this, तो ये भी आपका, ये भी गलत, ये भी गलत, ऑप्शन ए आपका सही हो गया, ठीक है। Next question number ten, question number ten, question number ten, इसमें देखो क्या दे रहा है, difference in length of arc and its subtended chord. ये क्या है, डिफरेंस आपका लेंथ ऑफ कॉर्ड, ये कॉर्ड है, and subtended, and subtended chord, difference with length of arc, ये आपका क्या है, ये मैं येलो से कर दे रहा हूँ, ये आपका क्या है, ये आपका आर्क है कि कॉर्ड है, ये आपका आर्क है, ये आपका आर्क है, और ये नीचे वाली आपकी कॉर्ड है। इन दोनों में डिफरेंस पूछ रहा है, <clears throat> ठीक है। अब कितना चले हैं ग्राउंड पे, chord on earth surface for distance of 18.2 kilometre चलने पे, तो ये अर्थ सरफेस पे कितना किलोमीटर चले हैं, 18.2 किलोमीटर। तो इसको मैं रेड से, ये ब्लैक से करता हूँ, देखिएगा ये यहाँ से यहाँ तक चले कितना है, 18.2 kilometre. तो ध्यान दीजिएगा, ये डिस्टेंस हमेशा कर्व वाली बड़ी होगी as compare to this chord distance. तो जब हम जब हम प्लेन में प्लेन में 12 किलोमीटर चलते हैं तो उसी के करस्पॉन्डिंग जो कॉर्ड आता है वो 12 kilometre plus one centimetre extra आ जाता है। ठीक है, तो जब हम जब 12 किलोमीटर चलने पे 12 किलोमीटर प्लस वन सेंटीमीटर हो जाता है, तो जब हम 12 का आधा क्या हुआ 6, तो जब हम 18 चल जाएंगे, 18.2 है, तो जब हम 18 चल जाएंगे तो क्या होगा, जब मैं ये 18 चलूँगा, 18 किलोमीटर, तो ये हो जाएगा आपका 12 किलोमीटर तो होगा ही, प्लस थोड़ा ज़्यादा हो जाता है तो 1.5 सेंटीमीटर। ठीक है, सेंटीमीटर। तो इसको इसका चार ऑप्शन दिए हैं आपको, तो क्या बताओगे, अठ एटीन पॉइंट टू है तो आपका ये एग्जैक्ट 1.5 सेंटीमीटर दिखा रहा है। ऑप्शन आपको एम एम में दिए हैं, ऑप्शन ए दिया है आपको 10 एम एम, ऑप्शन बी दिया हुआ है 15 एम एम, ऑप्शन सी दिया हुआ है 22 एम एम, ऑप्शन डी दिया हुआ है 100 एम एम। तो कौन सा सही लग रहा है? 1.5 सेंटीमीटर को एम एम बनाओगे तो 15, तो आपका option, option B is correct, option B is correct. ठीक है, तो ये याद रखिएगा, 12 किलोमीटर चलने पे जो कॉर्ड होता है, आ, वो आपका जो आर्क होता है, मतलब जियोडेटिक सर्वे में 1 सेंटीमीटर बढ़ जाता है। ठीक है, तो आज मैंने ये आपको वन टू टेन क्वेश्चन करवाए हैं, जिसमें कुछ रिपीट भी हुए हैं, वो इम्पोर्टेंट है सर्वेइंग का। ऐसे ही अगर आप लोग और वीडियोस देखना चाहते हैं तो वीडियो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिएगा। अगर ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखते हैं तो मैं ये, आ, क्वेश्चंस की जो सीरीज़ है वो आगे बढ़ाऊंगा और I hope ये आप लोगों को यूज़फुल होगा और आने वाले आपके एग्ज़ाम्स में ये आपको मदद करेगा। कोई भी एग्ज़ाम हो, जैसे आपका UPSSSC, UPSSSC JE का एग्ज़ाम होने वाला है, उसमें एसएससी जेई का हर साल होता है, उसमें हर जगह ये क्वेश्चंस काम आते हैं। I hope ये वीडियो यूज़फुल होगा। Thank you for watching this video, thank you a lot.